अस्सलाम वालेकुम। Today's topic is measures to remove industrial backwardness. Causes of industrial backwardness की मेरी डिटेल में वीडियो बनी हुई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप चाहें तो वहां से जाके वीडियो को वॉच कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर लें ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Number one, technical training centres. अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जहां पर इंडस्ट्रियल Backwardness ज़्यादा है। गवर्नमेंट को चाहिए सबसे पहले यहाँ पर ट्रेनिंग सेंटर्स बनाए। पाकिस्तान में स्किल लेबर्स कम हैं। गवर्नमेंट को चाहिए स्किल लेबर इंडस्ट्रीज़ में लाने के लिए ऐसे इंस्टीट्यूट्स बनाए जो लेबर को मॉडर्न ट्रेनिंग दे सकें। जब लेबर को ट्रेनिंग दी जाएगी तो उनका इंटरेस्ट पैदा होगा और वो दिलचस्पी के साथ काम सीखेंगे, उनके पास स्किल्स आएगी। इस तरह ट्रेनिंग मिलने के बाद स्किल्स लेबर्स इंडस्ट्रीज़ में आएंगे और इंडस्ट्रियल Backwardness रिमूव होगी। Number two, tax concession. Government को चाहिए पाकिस्तान में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए टैक्सेस कम करे, इन्वेस्टर्स को टैक्स कंसेशन दे। इस तरह इन्वेस्टर इंडस्ट्रियल सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करेंगे। Number three, establishment of by product industries. By product industries क्या होती हैं पहले वो समझ लें। जो रॉ मटेरियल काम करने के बाद बचेगा उसके वेस्टेज को किसी और इंडस्ट्रीज़ में एज अ रॉ मटेरियल इस्तेमाल करना। गवर्नमेंट को चाहिए ऐसी स्ट्रेटजी इस्तेमाल करें जिससे बाय प्रोडक्ट इंडस्ट्रीज़ प्रमोट हों और पाकिस्तान में बाय प्रोडक्ट इंडस्ट्रीज़ बने। इस तरीके से जो हमारे पास वेस्टेज है वो as a raw material by product industries में इस्तेमाल हो जाएगा। इस तरह पाकिस्तान में इंडस्ट्रियल Backwardness रिमूव होगी। Number four, research institutes. Government को चाहिए इंडस्ट्रियल सेक्टर के डेवलपमेंट के लिए इंडस्ट्रियल सेक्टर्स के लिए ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च इंस्टीट्यूट्स बनाए। Pakistan Council of Scientific and Industrial Research इसमें एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। Number five, availability of spare parts. Industrial policy of Pakistan को स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल करने चाहिए और रिपेयरिंग सेंटर्स भी इस्टेब्लिश करने चाहिए। इस तरह इंडस्ट्रियल सेक्टर को स्पेयर पार्ट्स इजीली मिल सकेंगे। Number six, transport facilities. Pakistan में ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ सही नहीं है, इसलिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ को बेहतर बनाने के लिए रोड्स की प्रॉपर कंस्ट्रक्शन होनी चाहिए। हर सेक्टर में ट्रांसपोर्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसी तरह इंडस्ट्रियल सेक्टर्स के लिए भी ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ को बेहतर बनाना चाहिए ताकि रॉ मटेरियल को ईजीली फैक्ट्रीज तक ट्रांसफ़र किया जा सके।
Number seven, export promotion bureau. ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो इस्टेब्लिश हुए हैं एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए और न्यू फॉरेन मार्केट्स को फाइंड आउट करने के लिए जो पाकिस्तान से लोकल प्रोड्यूसर से कुछ ख़रीद सकते। Number seven, export promotion bureau. ये ऑर्गेनाइजेशन एक्सपोर्ट को प्रमोट करते हैं और न्यू फॉरेन मार्केट्स को लोकल प्रोड्यूसर्स के लिए फाइंड आउट करते हैं। गवर्नमेंट को चाहिए कि इस ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए उस पर वर्क करे और इन ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी को इंक्रीज़ करे।